नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने खास कार्यक्रम में Vastu Shastra पर, जिसमें आपसे मैं चर्चा करता हूं नए नए टॉपिक पर। आज का टॉपिक हमारा आपने देख लिया होगा, overhead water storage tank, छत के ऊपर पानी की टंकी। कितना जुगाड़ फिट करते हैं आजकल लोग, वास्तु वाले भी और आर्किटेक्ट भी और एक कॉमन आदमी भी कितनी बड़ी गलती करते हैं इस छत के ऊपर पानी की टंकी रखने में। आज आप जानेंगे तो आपकी आंखें खुल जाएंगी। साथियों, ये बहुत ख़ास वीडियो है जिसकी बहुत ज़्यादा डिमांड होती है। यूँ तो मैंने ऐसे वीडियो बहुत बार डाले इससे पहले, पर आज मैं जो ख़ास बात आपको बताने वाला हूँ वो आपके ज़िंदगी में बहुत काम आएगा। जानना चाहते हैं तो चलिए आखिर तक।
Dr Anand Bhardwaj यानी Vastu Shastra के एनसाइक्लोपीडिया।
नमस्कार साथियों, जैसा मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं overhead water storage tank के बारे में। तो जो overhead water storage tank होता है हमारा, उसको देखने के लिए कि ये overhead water storage tank इसकी नेचर क्या होती है, कैसे काम करता है ये, इसके लिए आपको जानना होगा कुछ बेसिक बातों के को। जैसे कि सबसे पहले तो ये देखिए कि जो overhead water storage tank कहते हैं किसको, बहुत तरह के टैंक आपके सामने दिख रहे हैं, कई तरह के नीचे भी हैं, अंडरग्राउंड भी हैं, ऊपर भी हैं। अंडरग्राउंड टैंक के बारे में तो अथाह मैंने वीडियो बनाई है और आपको हर जगह मिल जाएंगी, कोई ज़्यादा उसमें डाउट भी नहीं है। उस पर फिर से वीडियो बनाऊंगा क्योंकि उसमें भी गलती हो जाती है बहुत बार। पर आज मेरा जो खास केंद्र बिंदु है, मेरा जो सेंटर पॉइंट है मेरा, वो है ओवरहेड टैंक के बारे में। जो ऊपर टंकियाँ बनती हैं ये सब के सब ओवरहेड टैंक होते हैं। ये ये जो आप देख रहे हैं किसी भी छत के ऊपर जो टंकी रखी जाती है उसको हम कहते हैं overhead water storage tank. Overhead, overhead water. साथियों, ओवरहेड जो वाटर स्टोरेज टैंक होता है, ये जो टैंक होता है ये बड़ी सेंसिटिव टॉपिक है। बहुत बार आपको बताएं 50% नहीं तो कम से कम 40% लोग क्या गलती करते हैं, जब पानी की बात आती है कि पानी कहाँ होना चाहिए, उन्होंने सुन लिया है, देख लिया है, पढ़ लिया है, न्यूज़पेपर में इधर उधर देख लिया, सोच लिया कि पानी होना चाहिए नॉर्थ ईस्ट में। और साथियों, जब पानी होना चाहिए नॉर्थ ईस्ट में तो इसको क्या करते हैं, छत के ऊपर जब पानी की टंकी होती है इसको चिपका देते हैं ज़मीन के अंदर, इसको नॉर्थ ईस्ट में। जबकि नॉर्थ ईस्ट में अगर होता है तो सिर्फ उत्तर पूर्व में होता है, तो वो अंडरग्राउंड टैंक होता है, छत के ऊपर पानी की टंकी नहीं हुआ करती, क्योंकि ये जो पानी की टंकी होती है ये वेट क्रिएट करती है, वजन क्रिएट करती है। अब गलती क्या होती है, जब भी कोई कंसल्टेंट या Vastu consultant या ऐसे आर्किटेक्ट जिनको कि वास्तु के बारे में बहुत ज़्यादा ज्ञान नहीं होता, वो आमतौर पर क्या करते हैं, आजकल का जुगाड़, ये जो वीडियो आया, इस वीडियो में किसी ने मुझसे ये बात, इससे पहले किसी ने फ़ोन किया था मुझे, थोड़ी देर पहले फ़ोन आया था कि सर एक जुगाड़ बताऊं मैं आपको। मैंने कहा हाँ बताओ। सर ये जो आप कहते हैं ना साउथ वेस्ट को ऊंचा कर दो, भारी कर दो, मैं एक जुगाड़ बता रहा हूँ बहुत अच्छा। मैंने कहा हाँ बताओ भाई। कहते पानी की टंकी जो है हज़ार दो हज़ार लीटर की साउथ वेस्ट में रख दो सबसे ऊपर, और उससे वो ऊंचा भी हो जाएगा, साउथ वेस्ट भारी भी हो जाएगा। देखिए सर कितने काम की बात बता दी। मैंने कहा यार कमाल है, ये तो आप किसका मतलब आपको वास्तु का पता ही कुछ नहीं है। वो कहता क्यों नहीं पता सर, ऊंचा भारी हो जाएगा। मैंने कहा नहीं, क्यों? क्योंकि उनको इस बात की, ये उनको फार्मूला नहीं पता, ये सेंसिटिविटी उनको नहीं पता, ये उनको बहुत ज़्यादा संवेदनशील चीज़ उनको नहीं पता कि साउथ वेस्ट में, दक्षिण पश्चिम के अंदर सॉलिडिटी होनी चाहिए, लिक्विडिटी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। कोई भी पानी, किसी भी तरह का पानी गलत होता है। तो हमने उनसे पूछा आपको पता है कि साउथ वेस्ट में पानी की टंकी जो है आपने कह तो दिया रहने के लिए, क्या वहाँ पर टॉयलेट होता है? कहते नहीं सर। बाथरूम होता है? नहीं होता। अंडरग्राउंड पानी का टैंक की टंकी होती है? नहीं होती। सेफ्टी टैंक होता है? नहीं होता। जब कुछ नहीं होता भैया तो आप कह रहे हैं कि आप साउथ वेस्ट के अंदर पानी की टंकी छत के ऊपर रख दो, आप गलती पर हैं। ये बात बताने के लिए मैंने फिर वीडियो बनाया। छत के ऊपर पानी की टंकी कभी भी साउथ वेस्ट में नहीं होनी चाहिए, साउथ में भी नहीं होनी चाहिए। पानी की जो छत के ऊपर की टंकी होती है उसकी जो जगह बनती है, आप नोट कर लेना, जो छत पे पानी की टंकी हमारी होगी वो हमेशा जब भी हम बनाएंगे, ध्यान करें, छत के ऊपर पानी की टंकी, आपका जो घर है, जो भी आपने आपका जो है भवन आपने बनाया हुआ है या बना रहे हैं, तो डेफिनेटली आपका घर जो है इस शेप में कहीं होगा। इसमें अगर हम जो है ये उत्तर दिशा मान लेते हैं, इधर पूर्व मान लेते हैं, इधर हम दक्षिण यानी साउथ मान लेते हैं, तो पश्चिम दिशा ये होगी। साथियों इस कंडीशन में ध्यान करना, ये जो पश्चिम दिशा होती है ना, ये ये Overhead Water tank के लिए सबसे अच्छी जगह होती है। Overhead water tank, storage tank बहुत अच्छा रहता है हमेशा जब भी हम इसको बनाते हैं वेस्ट के मिडल में, ये इसका सबसे पहला स्थान है। वेस्ट जो है वरुण की दिशा होती है साथियों। जैसे हम कल्पना करते हैं कि बहुत सारे देवी देवता, बहुत सारी ऐसी एनर्जीज होती है, वाइब्रेशंस होते हैं, ऐसे बहुत सारे डिटीज होते हैं जो कि हमारे भवन में वास्तु के अनुसार निवास करते हैं। तो ये जगह जो बनती है, ये जगह बनती है वरुण की। यहाँ पर आपको बताएं कि अंडरग्राउंड टैंक भी चलता है, यहाँ पर ओवरहेड टैंक भी होता है। इसके बाद अगर कोई दिशा बनेगी तो सेकंड जो बेस्ट डायरेक्शन बनती है वो हमारी बनती है ओवरहेड टैंक के लिए, Overhead Water tank, इसके लिए बनती है नॉर्थ वेस्ट। तीसरी कोई दिशा नहीं है, तीसरी कोई दिशा नहीं है। अब अगर कहने को तो क्या होता है, अगर मान लिया आपको मजबूरी पड़ती है और उस मजबूरी के अंदर अगर आप जो है बाई चांस अगर नॉर्थ में ही बनाते हैं तो चल जाता है, थोड़ा बहुत चल जाता है, थोड़ा बहुत यहाँ भी चल जाता है, लेकिन साउथ वेस्ट के अंदर जो है Overhead Water tank कभी नहीं चलता। कभी भी ना बनाएं साउथ वेस्ट में Overhead Water tank, कभी ना बनाएं।
साउथ में भी नहीं होता, पर इतना सीरियस यहाँ भी नहीं है। ये Overhead Water tank के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव पॉइंट है। देखिए, मैंने आपसे कहा था कि जुगाड़ नहीं करना चाहिए कभी भी। होता क्या है कि बहुत बार लोग कहते हैं हमने वास्तु से मकान बनाया और उसके बाद भी हमने दुख पाया। हुआ क्या कि जब वास्तु से मकान बनाया तो बनाने वाले ने क्या किया, उसने जो है अपना ये वास्तु का काम भी आर्किटेक्ट को सौंप दिया। कुछ आर्किटेक्ट हैं बहुत अच्छे जो कि वास्तु के बारे में अच्छा ज्ञान रखते हैं, लेकिन एक बड़ी परसेंटेज ऐसी है जो कि जुगाड़ करती है। ये भी उसमें से एक जुगाड़ है। बहुत सारे अभी आप मेरे वीडियो देख रहे हैं और आप में से मैं, मुझे पता है लाखों लोग देखेंगे वीडियो को, लाखों में से कम से कम सत्तर अस्सी हज़ार के माइंड में ये बात आ जाएगी कि सर हमारे घर में भी Water tank गलत लगा दिया क्योंकि उसने कहा कि साउथ वेस्ट में होना चाहिए। बिल्कुल पानी की बूंद नहीं आनी चाहिए यहाँ पर, नो लिक्विडिटी, ना छत के ऊपर पानी, ना नीचे पानी, ना टॉयलेट, ना बाथरूम, ना यहाँ पे सेप्टिक टैंक, किसी भी तरह का पानी। यहाँ तक कि इस जगह को ऊंचा करते हैं, भारी करते हैं, पत्थर लगाते हैं, इसको दीवारों को मोटा करते हैं, किसी तरह से इसको हम कर देते हैं सॉलिड। एक तरफ तो इसको सॉलिड कर रहे हैं और दूसरी तरफ यहाँ पर पानी हम लगाते हैं और वो जो पानी है, जो आपने मोटर चलाई तो नीचे से ऊपर पानी जा रहा है, जब मोटर ऊपर से पानी आपने टंकी में चलाया नीचे यूज़ करने के लिए तो वो पानी ऊपर से नीचे आ रहा है। चौबीस घंटे वहाँ पानी का मूवमेंट हो रहा है। साउथ वेस्ट में जरा माना, साउथ वेस्ट में अगर पानी का मूवमेंट होगा तो ये हेल्थ प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। मकान में रहने वाले जो मुखिया होंगे, जो भी यहाँ पर रहेंगे, उनके लिए क्रिएट कर देगा हेल्थ प्रॉब्लम। और सबसे बड़ा, सबसे बड़ा नुकसान मान के चलना, ये ग्रेविटी जिसे टेंसाइल फोर्स भी कह सकते हैं आराम से आप, अगर यहाँ पे साउथ वेस्ट में आपने अपना मास्टर बेडरूम बनाया हुआ है, बनता ही है वास्तु से, नीचे मास्टर बेडरूम है, लोग सो रहे हैं, नीचे मैं सो रहा हूँ, उसके ऊपर मेरे फादर सो रहे हैं या बड़े सो रहे हैं और उसके ऊपर पानी की टंकी रखी है साथियों, तो वो जो वहाँ टेंसाइल फोर्स है जिसको आम भाषा में हम लोग ग्रेविटी कह देते हैं, वो जो है ऊपर से ट्रेवल करना शुरू करती है, नीचे सोने वाले की नींद खराब कर दिया करती है। अगर आपको नींद नहीं आ रही तो आज ही चेक करना, हो सकता है आपके जो है बेडरूम के ऊपर पानी की टंकी रखी हो। अगर ऐसा है तो उसको आज ही ठीक कर देना। पानी की टंकी की जगह बदलना सबसे आसान काम होता है। ये ऐसी रेमेडी होती है जो कि सबसे आसान होती है, क्योंकि आपने प्लम्बर को बुलाना है, टंकी खाली करेगा, पाइप और जितनी भी फिटिंग है फिटिंग वहीं रखेगा, सिर्फ उसने टंकी को उठा के यहाँ से आगे पीछे कर देना है। नॉर्थ ईस्ट में तो उठा के पीछे कर देगा, जहाँ भी है उसको हटाना बड़ा आसान काम होता है। साथियों, आंखें खोलने वाली होती है मेरी हर वीडियो। ये ज्ञान आपको तब मिलेगा जब बहुत अच्छी अच्छी पुस्तक पुस्तक पढ़ेंगे, जो बहुत ज़्यादा अच्छी जो हेल्दी literature है वास्तु के ऊपर वो पढ़ेंगे। ये जो चलते फिरते ना सौ पचास रुपए की जो किताब लिख देते हैं ना, दो चार किताबें उठाई कहीं से कॉपी करी उसके बाद लिख दिया, वो सब यही गलती करते हैं जो मैंने आपको बताया। ये जुगाड़ मत करना, अपनी हेल्थ से कभी भी खिलवाड़ नहीं करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। अगर आप मेरे से जुड़े हैं तो आपसे गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आप जो है सीख रहे हैं किससे, Dr Anand Bhardwaj से, जो सिखाता है दिल से। अगला वीडियो फिर इसी तरह से आएगा किसी नए नए टॉपिक के ऊपर, जिसमें आपसे शेयर करूंगा अपनी नॉलेज कि किस तरह से हमें वास्तु पर आगे बढ़ना है और लेने हमें जीवन के लिए सभी सुख। तब तक के लिए दें आप मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू एंड बहुत बहुत ध्यान रखें अपना और अपने परिवार का।